Hello Friends, मैं Rajendra Singh आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने चैनल Knowledge Aur Gyaan में। और आज का ये वीडियो जो है Coreldraw में लोगो कैसे बनाएं, एक लोगो बनाने के ऊपर है। मुझसे कई लोगों ने कहा है कि एक लोगो का डिज़ाइन करके दिखाइए, वीडियोस का बनाइए। तो चलिए आइए शुरू करते हैं कि लोगो कैसे बनेगा। और प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन घंटी को ज़रूर दबाएं ताकि हमारा हर नया वीडियो आपके नोटिफिकेशन में आता रहे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। ये देखिए, ये लोगो एक इस टाइप का कहा है बनाने के लिए, ये भी मैंने ही बनाया है। और ऐसा ही स्कूल और कॉलेज वगैरह में ये चलता है, ऊपर नाम लिखा रहता है, ऊपर कोई भी नाम हो स्कूल कॉलेज का या इंस्टीट्यूट का, और नीचे उनका एड्रेस होता है, बीच में एक फ़ोटो होती है। तो ये लोगो बनाना है, तो आइए शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले उनसे साइज़ पूछ लेंगे, अगर वो साइज़ कहेंगे तो उस साइज़ का बना देंगे, वरना फिर हम लोग किसी भी साइज़ का ले लेते हैं। सबसे पहले ये लिया एलिप्स टूल, ये एफ सेवन से भी आता है। एलिप्स टूल लिया, कंट्रोल दबा के इसको जब हम यूँ बनाएंगे तो ये पूरा गोल बनता है। उसके बाद अगर उन्होंने कोई साइज़ बताया है तो साइज़ के लिए हम जो है यहाँ पे देख लेंगे कितने इंच का उन्होंने कहा है या मिलीमीटर का कहा है। अगर इंच कहा है तो मान लीजिए दो बाई दो का बनाना है, तो यहाँ से ये किया टू पॉइंट ज़ीरो, टैब दबाया, फिर टू पॉइंट ज़ीरो एंटर कर दिया, ये आ गया दो बाई दो का ये हो गया साइज़। अब हमको ये इसमें ऊपर लगाना है, तो उसके लिए इसको हमने सेलेक्ट किया। इसको डबल करने के लिए इसी के ऊपर ये न्यूमेरिक की जो होते हैं कीबोर्ड में, इसमें जो ये प्लस होता है इसको दबाएंगे तो ये डबल हो गया। शिफ्ट दबा के इसको हम अंदर थोड़ा सा छोटा कर देंगे, इतना सा। ये किस लिए है ये अभी आप देखिएगा किस लिए इसको मैंने बनाया है। और इसको चाहे अंदर वाले को सेलेक्ट है, इसको हम कोई एक राइट क्लिक करके इसकी आउटलाइन ये कलर कर दी। ये हमने ऊपर लगाना है, लेकिन नीचे लखनऊ भी लिखना है, तो इसको कंट्रोल डी करके डबल किया, एफ एट दबाया, फिर कंट्रोल ए किया, ये सेलेक्ट हो गया। तो लखनऊ लिख लें, L U C K N O W, ये लखनऊ लिखा गया है। और हम जैसे ये इस समय टेक्स्ट टूल है, अगर हम ये अपना पिक टूल लेना चाहेंगे तो इसमें जो है ये इसके लिए पिक टूल के लिए ये बार बार वहाँ जाने की ज़रूरत नहीं, स्पेस बार दबाएंगे तो ये, ये स्पेस बार दबाते हैं तो ये आ जाता है टेक्स्ट से। अब इसको हमने जो यहाँ से पकड़ के इधर नीचे किया, अब हमको इसको जो है Knowledge Aur Gyaan को ऊपर लगाना है, तो उसके लिए हम टेक्स्ट में गए। यहाँ देखिए ये है फिट टेक्स्ट टू पाथ, ये लिया। इसके बाद हम ये यहाँ गए। इसमें ये देखिए जैसे इधर भी यूँ घूम रहा है, इधर भी घूम रहा है, लेकिन ये रेड लाइन बीच में आ रही है तो इसका मतलब ये सेंटर में है। यहाँ पे इसको छोड़ देना है। क्लिक करेंगे, लेफ्ट क्लिक, तो ये यहाँ पे सेट हो गया। उसके बाद ये लखनऊ को नीचे लगाना है, लेकिन लखनऊ को अगर हम ऐसे ही लगाते हैं तो देखिए बहुत सही नहीं आएगा, एकदम बेकार आएगा। ये लिया, ये देखिए उल्टा भी आ रहा है और इसके लेटर जो है चिपके चिपके आ रहे हैं साथ में, तो स्केप दबाया, ये हट गया। अब इसमें इसको ये करेंगे कि लखनऊ को इसको सीधा आए तो ये मिरर हॉरिजेंटली एक बार ये कर दिया, फिर मिरर जो है वर्टिकली एक बार ये कर दिया। अब इसको हम जो है इसका स्पेस बढ़ाएंगे, इसके जो कैरेक्टर्स हैं उसका स्पेस बढ़ाएंगे, दूर दूर हो जाएं। इसके लिए ये देखिए हम ये पैराग्राफ फॉर्मेटिंग में गए, स्पेस में गए, यहाँ पे कैरेक्टर का है, इसमें हम इसके करीब जो है समझ लीजिए ऐसे या तो कर दें कितना, चालीस के करीब कर दें, चालीस परसेंट, पैंतीस चालीस परसेंट कर देंगे तो जो है ये दूर दूर हो गए। मान लीजिए हमारे ये पैंतालीस छियालीस परसेंट हो गया, ठीक है। अब इसको यहाँ से हमने बंद कर दिया। अब ये देखिए फिर हम इधर टेक्स्ट में गए, फिर टेक्स्ट टू पाथ यहाँ गए। अब हम ये देखिए यहाँ आ रहे हैं तो ये लखनऊ कुछ ठीक लगा आ रहा है। चाहें तो इनको और दूर दूर कर सकते हैं, लेकिन ये ठीक है। ये रेड लाइन सेंटर में आई, इसको यहीं पे हमने छोड़ दिया। अब हम ये करेंगे कि इसको जो है ये इसकी जो रेड आउटलाइन है ये हटानी है। इसके लिए ये हमने शेप टूल लिया, शेप टूल लेके हम इसको सेलेक्ट करेंगे लाइन को, लाइन सेलेक्ट हो गई, डिलीट दबाया, गायब हो गई। अब जो है हम लोग ये अपनी आउट वाली लाइन लेंगे, इसको थोड़ा मोटा कर देंगे, हेयर लाइन है बहुत पतली प्रिंट में आएगी नहीं, तो इसको दो पॉइंट का कर दिया, देखने में अच्छी लगेगी। और फिर ये प्लस दबाया, न्यूमेरिक बटन जो है इसके साथ वाला प्लस, तो अब ये डबल हो गई। शिफ्ट दबा के इसको हम अंदर की तरफ करेंगे तो ये देखिए ये आ गया, छोटी हो गई। अब ये देखिए ये टेक्स्ट बीच में अच्छा लग रहा है, चाहते तो उसको और ऊपर थोड़ी लाइन ले लेते, लेकिन ये ठीक लग रहा है। अब जो है हम लोग इसको इसके बीच में यहाँ पे हमको जो है इमेज वो लानी है, कोई भी इमेज लानी है तो उसके लिए हम जो है फाइल में गए, इंपोर्ट में गए और इंपोर्ट जो है ये खुल गया। इसमें जो भी इमेज आप लगाना चाहें, मेरे पास ये पियानो वाली है, ये हमने सेलेक्ट की, इंपोर्ट की।
अब ये इंपोर्ट हो गई है, बड़ी है तो थोड़ा सा F3 दबाया और इसको हमने जो है यहाँ पे क्लिक किया, ये आ गई। अब इसको ये छोटा करने के लिए F4 दबाया तो सब कुछ नज़र आ रहा है। अब यहाँ से इसको हम पकड़ के ये देखिए छोटा करेंगे, ये छोटी हो गई है। और F2 दबाया और F2 से जूम आ जाता है, ये देखिए। और यहाँ से और छोटी करने के लिए और छोटी कर सकते हैं, लेकिन इस गोले के हिसाब से छोटी हो गई ज़्यादा, ये हो हमने इतना बड़ा कर लिया इसको। अब हम इसको इस गोले में लगाने के लिए सेलेक्ट है, यहाँ से गए इफेक्ट में, पावर क्लिप में गए, प्लेस इनसाइड कंटेनर ये लिया, इसको यहाँ पे हमने क्लिक किया, ये देखिए बीच में आ गई। अब इसको मान लीजिए थोड़ा एडजस्ट करना है, फ़ोटो को छोटा बड़ा करना है, उसके लिए कंट्रोल दबा के इसके बीच में हम डबल क्लिक करेंगे। ये देखिए डबल क्लिक करने पे ये आपकी फ़ोटो आ गई। अब ये इसको हम थोड़ा सा इधर कर देंगे, वैसे तो साइज़ ठीक है, छोटा बड़ा भी यहीं से हो जाएगी और ये ठीक है। अब इसको हमने जो है बाहर जब कंट्रोल दबा के क्लिक करेंगे, अंदर करेंगे तो खुल जाएगी, बाहर करेंगे तो जो है वो बाहर करेंगे तो वो जो है आपका पहले जैसा हो जाएगा। ये देखिए ये आ गई इसके अंदर। अब इसको जो है हम कलर करना है, F2 दबाया और ये इसको सेलेक्ट किया। कलर करना है तो कलर जैसे इसको हमने ये सेलेक्ट किया, येलो कलर कर दिया, इसने सब छुपा दिया, लेकिन कोई बात नहीं, शिफ्ट दबाएंगे, पेज डाउन करेंगे, ये नीचे चला गया, सब कुछ आ गया। अब जो है हम ये जैसे स्टार लगाने यहाँ पे, तो ये गए यहाँ पे, ये देखिए ये स्टार है, स्टार टूल्स, और यहाँ से कंट्रोल दबा के एक स्टार बनाया छोटा सा, और इसको जो है हमने यहाँ से कलर कर दिया, कोई भी रेड कलर कर दिया, ये हमने इसको यहाँ लगा दिया। अगर ये साइज़ बड़ा लग रहा है तो आप जहाँ भी हो F2 से जूम बनाएं और नज़दीक जाके इसको जो है शिफ्ट दबा के दबा दें, चारों तरफ से छोटा हो गया। अब ये है, इसको जो है हम ये इसको प्लस दबाएंगे, फिर वही न्यूमेरिक वाला, तो डबल हो गया, इसको इधर ले आए, ये देखिए यहाँ आ गया, और यहाँ आने के बाद इसको हमने ऐसे छोड़ दिया। अब इसको थोड़ा बहुत इधर उधर करना है तो जूम दबा के कर सकते हैं, जैसे ये किया, F2 से किया, इसकी थोड़ी सी स्पीड कम है, इसको ज़रा सा इधर कर दिया, ये हो गया। फिर जो है F3 दबाएंगे तो स्क्रीन जूम आउट होगी। अब जो है इसका क्या करना है, हमने इसी की तरह का बनाना है, तो ये देखिए इसको सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे इसकी राइट क्लिक करेंगे मैजेंडा पे तो इसकी आउटलाइन हो गई और ये अंदर वाले को सेलेक्ट किया लेफ़्ट क्लिक से और राइट क्लिक करेंगे तो अंदर वाले की भी लाइन जो है ये आपकी मैजेंडा हो गई। अब ये देखिए सेम हो गया। इनको करना है जो मर्जी कलर कर दीजिए। इसको Knowledge Aur Gyaan को सेलेक्ट किया, यहाँ से हमने ये ब्लू कर दिया लेफ़्ट क्लिक दबा के, लखनऊ को सेलेक्ट किया और ये इसको भी लेफ़्ट क्लिक दबाया तो ये सियान हो गया। ये देखिए सेम वैसा बन गया है। और लास्ट में ये पूरे सब चीज़ों को सेलेक्ट करके ऐसे कंट्रोल जी करेंगे ताकि ये ग्रुप हो जाए। ये देखिए ये पूरा हो गया, ऐसे सेम बन गया। और अगले वीडियो में हम दूसरे टाइप का जो कंपनी बनवाती हैं वो वाला जो है लोगो बनाएंगे। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन घंटी को ज़रूर दबाएं ताकि हमारा हर नया वीडियो आपके नोटिफिकेशन में आता रहे। हमारे इस चैनल पे आपको सब तरह के वीडियो में सब तरह के वीडियो देखने को मिलेंगे और उनमें हर Knowledge वाली बात बताई जाएगी। इसीलिए इस चैनल का नाम है Knowledge Aur Gyaan. इसमें आपको बहुत अच्छा अच्छा सीखने को सब कुछ मिलेगा। आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, thank you, जय हिंद।